तो हेलो गाइज वेलकम है आपका मेरा बहुत दिनों के बाद से नई व्लॉग में और ये व्लॉग मैं आज काफी रात हो रही है वहाँ से स्टार्ट कर रहा हूं क्योंकि बहुत दिनों के बाद स्टार्ट करने का मन किया तो मैंने सोचा क्या मैं कल का वेट करूं तो मैं इस होने के वक्त में तो मैं आपको वो दिखा जिता हूँ है तो यह देखिए गाइस कुछ इस तरीके का भी रोड का इधर पर बाहर के हालात है क्योंकि टाइम काफी हो गया है अल्मूस्ट बारा बजने वाले हैं तो कुछ इस तरीके से रोड भी चल रहा है बहुत ज्यादा लोगों के आवाजाई नहीं है तो मैं भी पहुंचता हूँ पहले गर ठीक है दोस्तों देखो घर पर आगया हूँ गेट बन कर दिया और सिंसिनाटी को यहां कड़ा कर दिया है यह हमारी माता जी है अंदर जा रही है और मोटर रोटर का तार लग रहा है कि मेरा पैग है इसमें से अपनी चीजे निकाल लेता हूं सारी अपनी जिम की टी-शिर्ट दिन में पहनता हूं अपना सिपर इमें निकाल के अभी रख लेता हूं सब कुछ कि मुझे करना होता है अब मैं आके फ्रेश हो चुका हूं नहाद हो चुका हूं मैं खाना खाना काता हूं आप भी सोचोगे कि इतना जल्दी-जल्दी क्योंकि आज कुछ भी नहीं है रात के अब अब मूस्त साड़े बारा पौने एक हो जने वाला है एक ही बच जाएगा ऑल्मस्त तो कुछ है करने के लिए तो मैँ इसलिए आपको जल्दी जल्दी से जो सब कुछ है चो एक स्टार्टिंग करना चाहता था दो बारा से तो इसी लिए दिखाता हूं अपको क्या काता हूं अन्यम आग डाल ली एंप हमापले इनको ता या बोलते हैं उसको लेता हूं कि अपने लिए अपनी डाइट रेडी करता हूं कि यहां पर यह मेरे बॉइल राइस रेडी है कि देखो कि यह मम्मी आराम करने की मुद्रा में अपना खाना वाना खा चुकी है इवे ठीक है इनको आराम करने देते हैं और मैं अपने एक बना लेता हूं पहले पटाफट तो ओके गाईस यह देखिए आगवी मैंने डाल दिया यह मेरा ओमलेट बन रहा है भी जैसा भी बनाना आता है प्लीन में बना लेता हूं तो ओके गाईस डन मेरा जो खाना था वह हो चुका है फिनिश मतलब फिनिश तो नहीं मतलब मेरा गया है पेट भर यह सबजियां जो बची है इस पर मैं कल दोबारा खार लूँगा ऐसा मना सोचेगा कि वेस्ट करता हूं खाना वेस्ट नहीं होएगा यह मैं दोबारा खा वानिया सुन रही है जो बहुरा है